हिंदी मीडियम पे आ जाते हैं तो इसमें देखिए कौन कौन से क्वेश्चन आपके आ सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हो आप, वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है, तो ये क्वेश्चन आपका हो गया। और उसके बाद रासायनिक अभिक्रियाएं आ रखी हैं, इनको संतुलित करना है, ये और ये, ये वाला, ठीक है। और उसके अलावा मैं यहाँ पर जो समीकरण संतुलित करने वाला है, ये हिंदी मीडियम वालों के लिए है वीडियो, तो संतुलित समीकरण जो करने वाले क्वेश्चन है इस चैप्टर में से वही बनेंगे आप लोगों के। और कौन कौन सी अभिक्रियाएं होती हैं, संयोजन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, वियोजन, विस्थापन, इन चीज़ों को पढ़ लीजिएगा कौन सी होती हैं। एक ये क्वेश्चन, लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है, इसका आंसर नीचे लिखा ही हुआ है। संतुलित रासायनिक समीकरण क्या होती है, ठीक है, बैलेंस इक्वेशन किसे कहते हैं, ये वही वाला क्वेश्चन है। फिर ये संतुलित समीकरण करने वाला आ गया है, ये संतुलित समीकरण यहाँ दी हुई है, ये क्वेश्चन है इनके और ये आंसर्स हैं, ठीक है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। ओके, उसके अलावा में ये सारे समीकरण वही वाले हैं। एक ये है ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रिया का क्या अर्थ है, उदाहरण सहित बताइए, तो ये क्वेश्चन भी है बेटा, इसको कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, और ये क्वेश्चन छोटे छोटे इनको पढ़ लीजिएगा, ये वन वर्ड हैं देखिए सारे, इनके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इनको पढ़ के जाना है बेटा, ठीक है। ओके, और इसके अलावा मैं ये देखिए ये सारे वन वर्ड हैं, टू मार्क्स क्वेश्चन में आ सकते हैं। ये रासायनिक समीकरण के कितने भाग होते हैं, असंतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं, ठीक है। ओके, यौगिक किसे कहते हैं, उष्मा के आधार पर रासायनिक अभिक्रिया कितने प्रकार की होती है, ये सारी चीज़ें हो गई, ठीक है। संयोजन अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, उपचयन अपचयन में अंतर बताइए, संरक्षण संक्षारण क्या है, ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। हिंदी मीडियम के क्वेश्चंस जो है ना वो बेसिक क्वेश्चंस हैं, तो आप इजीली इनको पढ़ सकते हैं बच्चे, ठीक है। तो आप ये वियोजन क्या होता है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आप इनको पढ़ लीजिएगा। ओके, चलिए सेकंड चैप्टर पे चलते हैं। सेकंड चैप्टर में से देखिए कौन कौन से क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं। ये वही है, पीतल एवं तांबे के बर्तनों में दही एवं खट्टे पदार्थ क्यों नहीं रखे जाते, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन हो गया। उसके बाद में नेक्स्ट आपका क्वेश्चन जो है, अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है, ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस शुष्क लिटमस पत्र के रंग क्यों नहीं बदलती है, ये वाला क्वेश्चन हो गया आपका। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा यहाँ पर, शॉर्ट क्वेश्चन तो सारे ही पढ़ने हैं, ठीक है, शॉर्ट क्वेश्चन सारे पढ़ने हैं। और प्रचलित राम ये विरंजक चूर्ण, ये वही वाले क्वेश्चन हैं, ये देखिए शॉर्ट हैं ये सारे के सारे, इनको वन वर्ड में आ सकते हैं, तो इनको पढ़ के जाइएगा, ठीक है। ओके, उसके बाद में ये ये भी शॉर्ट हैं, ये भी शॉर्ट हैं, ये भी शॉर्ट हैं, सारे के सारे आंसर्स यहाँ नीचे दिए हुए हैं। रिएक्शंस पर ज़्यादा बस दिमाग मत खराब कीजिएगा, ठीक है। और ये जल की अनुपस्थिति में अम्ल का व्यवहार अम्लीय क्यों नहीं होता, ठीक है, ओके। और यहाँ से कोई क्वेश्चन जो बन सकता है आपके एग्जाम के लिए, उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है, ठीक है, उदासीनी अभिकरण मतलब उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है, धावन सोडा में बेकिंग सोडा के दो प्रमुख उपयोग बताने हैं, ये क्वेश्चन पढ़ के जाइएगा, टू मार्क्स या थ्री मार्क्स में आ सकता है, ठीक है। उपयोग, ये सारे शॉर्ट हो गए फिर, ओके, ये सारे शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, ये देख सकते हैं आप, ये भी वन वर्ड हैं, सारे वन वर्ड क्वेश्चंस हैं ये आप लोगों के।
उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है, ये अभी हो ही गया है, ठीक है। और मांसपेशियों में क्रैम्प क्यों होते हैं, मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल की अधिकता के कारण क्रैम्प्स होते हैं। तो इस टाइप के बेसिक क्वेश्चंस पढ़ के जाने ही हैं अपने, ठीक है ना। वन वर्ड, तनुकरण क्या होता है, तनुकरण किसे कहते हैं, ठीक है, ओके। और विरंजक चूर्ण के उपयोग हैं यहाँ पे कि किस लिए काम आता है। लिटमस पत्र कहाँ से प्राप्त होते हैं, लीचेन पौधे से प्राप्त होते हैं ये। तीन प्राकृतिक पदार्थों का नाम बताइए जो अम्ल और क्षार की उपस्थिति को सूचित करते हैं। इसमें आंसर्स भी लिखे हुए हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अम्ल और क्षार के दो दो रासायनिक गुण बताने हैं इस चैप्टर में से, ठीक है। और सबसे हमारा जो सबसे हार्ड पदार्थ होता है कौन सा होता है, इनेमल होता है दांत का, है ना। पीएच कितना होता है, ये सारी चीज़ें इनको पढ़ लीजिएगा। मुंह का पीएच 5.5 होता है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। चलिए अब ये थर्ड चैप्टर है। थर्ड चैप्टर में से एमसीक्यू सारे करने हैं, ठीक है। वन वर्ड सारे करने हैं। फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट आघात वर्धिता और तन्य का अर्थ बताना है, ठीक है ना। आघात वर्धिता और तन्य का अर्थ बताना है। सोडियम को केरोसिन में डुबो के क्यों रखा जाता है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये करना है। इसमें आंसर्स लिखे हैं, आप बाद में स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा बच्चे, ठीक है ना। अभिक्रियाओं के नाम लिखने हैं, भाप के साथ आयरन, और ये देखिए आंसर्स लिखे हुए हैं यहाँ पर, इजीली आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद में आयनिक यौगिकों का गलनांक उच्च क्यों होता है, ये भी यहाँ पर आंसर है, तो आप लोग इसका वो कर लीजिएगा। परिभाषा देनी है खनिज, अयस्क और गैंग की, ये देख सकते हैं परिभाषा यहाँ दे ही रखी हैं, ठीक है, ओके। ये फिर से वन वर्ड आंसर्स आ गए सारे के सारे, ये देख सकते हैं आप वन वर्ड आंसर्स हैं। खाद्य पदार्थ वेफ डिब्बों पर जिंक की बजाय टिन का लेप क्यों होता है, ये वन वर्ड जो आंसर्स हैं ये तो आपने करने ही हैं। उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं, दो उभयधर्मी ऑक्साइडों के उदाहरण बताने हैं, दो धातुओं के नाम बताने हैं, आ, इनको पढ़ लीजिएगा, ठीक है, कौन कौन से हैं। और इसके अलावा लोहे को जंग से बचाने के दो तरीके बताने हैं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपका बनेगा, ठीक है। और आपको अपनी तैयारी जो है वो बेस्ट रखनी है बच्चे, ठीक है। ये शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, ये रासायनिक गुण धातुओं के, अधातुओं के और गुणधर्म ये वो हैं, इनको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर धातुओं एवं धातुओं में विभेद करना है, धातुओं के रासायनिक गुणधर्म और अधातुओं के रासायनिक गुणधर्म, ठीक है, ओके। उसके बाद में धातु क्या है, अधातु क्या है, खनिज क्या है, अयस्क क्या है, गैंग क्या है, ठीक है। धातु धात्विक या धातुकर्म क्या है, निस्तापन क्या है, भर्जन क्या है, ये देखिए ये डिफाइन है, इनको पढ़ना है, ठीक है। धातु परिष्करण की विधियां कौन सी हैं, धातु का संक्षारण क्या है, और ये यही हो गया डिफरेंस आघातवर्धता और तन्यता में डिफरेंस, मिश्र धातु क्या है, ठीक है। तो आप यहाँ से इन क्वेश्चंस को बच्चे करके ही जाना है, ठीक है। अपचयन क्या है, ओके। फिर ये वन वर्ड आंसर्स यहाँ से बनेंगे, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इनके, या वीडियो स्लो करके देख लीजिएगा, ठीक है। वीडियो स्लो करके देख लीजिएगा आराम से, आप लोगों को सारे आंसर्स जो हैं वो लिखे ही हुए हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बच्चे।
देखिए, ठीक है, ओके, क्योंकि मैं पूरे करने लगूंगी तो फिर वो जाएंगे। इनमें आपको जो लगे आ, मतलब ये एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं तो जो आपको जो लगे वो देख लीजिएगा, बाकी डायरेक्ट क्वेश्चंस ही आएंगे। ये देखिए, ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट यहाँ से बनते हैं जो मैंने आपको बताया। चलिए ये आ गया फोर्थ चैप्टर आप लोगों का, ठीक है ना। फोर्थ चैप्टर में कौन कौन से करने हैं, कार्बन वाले में देखिए एथेनॉल से एथेनॉइक अम्ल में परिवर्तन को ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्यों कहते हैं, इस क्वेश्चन को करना है, ओके। और ऑक्सीकारक क्या है, ये क्वेश्चन जो डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं ना वो करने हैं, जो डिफाइन वाले क्वेश्चन हो, ओके। प्रूफ वाले क्वेश्चन इतने ज़्यादा नहीं आएंगे। ये वन वर्ड हो गए सारे, ये तो आप लोगों को करने ही हैं। इलेक्ट्रॉन समझ आती है, श्रेणी किसे कहते हैं उदाहरण के साथ समझाना है, ओके। और भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर एथेनॉल एवं अम्ल आप कैसे अंतर करेंगे, ठीक है। ये भौतिक गुण है, ये रासायनिक गुण है बच्चे, इनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और पढ़ लीजिएगा। और इसके अलावा में हाइड्रोजनीकरण क्या है, ठीक है ना, इंग्लिश मीडियम वालों में भी सेम चीज़ें बताई हैं मैंने। हाइड्रोजनीकरण क्या है, कल आप लोगों को निशान भी लगवा दिए थे। साबुन की सफाई प्रक्रिया को क्रियाविधि समझानी है, तो आप अगर ये पढ़ सकते हैं समझ लीजिएगा थोड़ा बहुत, ताकि बना बना के लिख पाएँ, ठीक है। ये आपके वन वर्ड आंसर्स हैं सारे, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा बच्चे इनका, ठीक है। या वीडियो को स्लो करके देखिएगा, दिख जाएंगे आराम से, ओके। ये देखिए, ये देखिए, सॉरी फॉर डिस्टर्ब, चिड़ियों का शोर इतना ज़्यादा है और ये बेचारी चिड़िया तो बहुत ज़्यादा परेशान है, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अभी एक चैप्टर और बचा है, उस पर चल लेते हैं फटाफट। चलिए ये फिफ्थ चैप्टर है आप लोगों का, ठीक है ना। अब ये देखिए यहाँ पर मैं आपको डॉबेराइनर के वर्गीकरण की सीमाएं बतानी है इस चैप्टर में, सेकंड और ये थर्ड। न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत की क्या सीमाएं हैं, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन। उसके बाद में मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी बनाने के लिए कौन सा मापदंड अपनाया था, ये क्वेश्चन हो गया, ठीक है। और यहाँ से ये क्वेश्चन हो गया सेकंड और थर्ड, ठीक है। उससे ऊपर वाला भी कर लीजिएगा, सीमाएँ तो दोनों की करिएगा। और फिर ये आगे जाता है आधुनिक आवर्त सारणी द्वारा किस प्रकार से मेंडलीफ की आवर्त सारणी विविध संगतियों को दूर किया गया, इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। और इसके अलावा इस चैप्टर में से ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं बनेंगे। और ये समान गुणधर्म है, ठीक है, ये गुणधर्म आ जाते हैं आप लोगों के, तो ये समान गुणधर्म और ये इसके अलावा मैं इसको पढ़ लीजिएगा। और वन वर्ड आंसर ज़्यादा बनेंगे इन चैप्टरों में से, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद आधुनिक आवर्त सारणी और मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों की व्यवस्था की तुलना करनी है, कितने कितने तत्व हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, वो पढ़ लीजिएगा, ओके। तो इस चैप्टर में से बाकी ये क्वेश्चंस हैं और इसमें आंसर्स भी हैं, तो आप इनको थोड़ा वीडियो स्लो करके देखेंगे तो आपको आंसर्स आराम से पता लग ही जाएंगे, ठीक है बच्चे। तो आई होप ये पांच चैप्टर्स आप लोगों के कंप्लीट हो जाएंगे आज आज में, फिर हम नेक्स्ट चैप्टर्स हमने स्टार्ट करने हैं, ओके, बाय बाय।